स्टूडेंट है, आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रहा है कि छत्तीसगढ़ में जो है सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट जो है आप लोगों के लिए निकला और यह सबसे बड़ी भर्ती है सहकारिता विभाग में जो है, और ये सीधी भर्ती है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपका सीधी भर्ती है। तो छत्तीसगढ़ में जो है सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है। तो इसके लिए आपको किस तरह से आवेदन करना है, क्वालिफिकेशन क्या होगा, आवेदन आपको कब करना है और आवेदन करने की लास्ट डेट जो है क्या है। तो छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में जो है तीन हज़ार पोस्ट निकला है। तो इस भर्ती परीक्षा की तैयारी आपको जो है किस तरह से करना है और कौन-कौन से बुक आपको जो है पढ़ना चाहिए जिससे आप जो है जो छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट निकला है उसमें से आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई करके छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में आप जो है जॉब पा सकते हैं और अपने लाइफ को जो है सिक्योर कर सकते हैं और बहुत अच्छा सैलरी पैकेज आपको जो है इसमें देखने को मिलेगा। तो कौन स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे, कौन नहीं कर पाएंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन हर एक जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए आने वाला, तो ये सबसे बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए है। तो जो भी स्टूडेंट गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज़ की प्रिपरेशन करते हैं, एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट खुशखबरी की बात है कि तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए आने वाला। आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होंगे कि जो यही सोचते हैं कि वैकेंसीज नहीं आ रहा, नहीं आ रहा है, वैकेंसीज आता है लेकिन आप लोग जो है मेहनत नहीं करते। एक बार मेहनत नहीं करेंगे फिर जाकर एग्ज़ाम में बस ऐसे ही बैठ जाएंगे। उसके बाद आप लोग बोलेंगे कि मैं ये एग्ज़ाम का एग्ज़ाम देकर आ रहा हूँ, वो एग्ज़ाम देकर आ रहा हूँ। और क्वालिफ़िकेशन की बात करें कि क्वालिफाई आपसे हुआ है कि नहीं हुआ, तो कोई भी एग्ज़ाम आपसे क्वालिफाई नहीं होता। तो इससे अच्छा है कि आप जो है खाली, जैसे आप लोगों को एग्जांपल मैं बताना चाहता हूँ, अभी रिसेंट पटवारी का वैकेंसी आया था, पटवारी के तीन सौ एक पोस्ट है। तो आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होंगे जो एग्ज़ाम की एक भी दिन, एक भी दिन पंद्रह दिन भी पढ़ाई कर लेंगे वो भी बहुत होता है, लेकिन आप लोग एक भी दिन एग्ज़ाम की प्रिपरेशन नहीं किए हैं और जाकर खाली पटवारी के में जैसे बैठ गए। उसके बाद आप लोग बस कुछ लोग आपकी तारीफ़ कर देंगे या फिर आप पता नहीं क्या आपने आपको फील कराने के लिए बोलते हैं कि अगर कोई आपको बोले कि कौन से एग्ज़ाम दिलाने जा रहे हो, तो आप लोग जो है गर्व के साथ एकदम प्राउड के साथ ऐसा बोलते हैं जैसे कि आपका जो है आपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिया कि हाँ मैं पटवारी का एग्ज़ाम दिलाने जा रहा हूँ। आप जब बोलते हैं ना तो एक ओवर कॉन्फिडेंस झलकता है। इस ओवर कॉन्फिडेंस को आपको कम करना है कि पटवारी का एग्ज़ाम दिलाने जा रहा हूँ। अगर आप ना सच्ची मेहनत से, सच्ची श्रद्धा से यदि आप एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते, अगर उसके बाद आप पटवारी के हो गए या जितने भी वैकेंसीज होते हैं उसकी प्रिपरेशन करने के बाद आप एग्ज़ाम दिलाने जा रहे हो, उसके बाद बोलते हैं ना कि पटवारी का एग्ज़ाम दिलाने जा रहा हूँ, पटवारी का एग्ज़ाम दिलाकर आया हूँ। बस आप लोग ये एक बहाना बना देते हैं। उसके बाद कि कंप्यूटर का क्वेश्चन तो बहुत अच्छा आया था, इजी आया था, काश अगर मैंने पंद्रह दिन महीने दिन अगर पढ़ाई कर लिया होता तो पटवारी का एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर लिया होता, डेढ़ सौ क्वेश्चन में अस्सी सौ नंबर में ला ही ला लेते और तुक्का मारकर मेरा सिलेक्शन जो है चयन हो जाता।
लेकिन आप लोग बस ये चीज़ जो है ब्लेम करते हैं, बस मेहनत नहीं करते। तो इस बार आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इस बार आपको ये गलती नहीं करना है। तो तीन हज़ार पोस्ट छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में आप लोगों के लिए निकलने वाला है। तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जो है बेस्ट तरीके से जितना हो सके अभी से जो है मेहनत करना शुरू कर दीजिए, ताकि जब वैकेंसीज आता है, नोटिफिकेशन आता है कि इस डेट से आपको आवेदन करना है, आपका एग्ज़ाम हर एक चीज़ पूरा टाइम टेबल शेड्यूल पूरा जारी हो जाता है। उसके बाद जो है आपके पास सिर्फ दो से ढाई महीने का टाइम रहता है। दो से ढाई महीने में आप जो है बहुत अच्छे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे। प्रिपरेशन तो कर पाएंगे लेकिन एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएंगे इतना प्रिपरेशन आपसे नहीं हो पाएगा। तो इससे अच्छा है कि अभी से जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना बिल्कुल ही शुरू कर दीजिए, क्योंकि तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए आने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं वो फुल डेडिकेशन के साथ इसमें जो है लग जाइए। और परीक्षा की तैयारी आपको कैसे करना है, कितने घंटे की पढ़ाई करना है, तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप यदि पाँच से छः घंटे की पढ़ाई करते हैं डेली, अगर पढ़ाई करेंगे, देख देखिए आप लोगों को बताना चाहता हूँ किसी दिन यदि आप आठ से नौ घंटे की पढ़ाई कर रहे हैं और बाकी दिन पढ़ाई नहीं करना तो कोई मतलब नहीं है। भले आप जो है पाँच से छः घंटे की पढ़ाई कीजिए, लेकिन डेली कंसिस्टेंसी आप डेली रेगुलर पढ़ाई कीजिए, जो भी पढ़ रहे हैं उस चीज़ को रेगुलर मेंटेन कीजिए, तभी आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा। तो डेली आपको जो है पढ़ाई करना है। तो तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए आने वाला है। आप सबसे पहले बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के। छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में जो तीन हज़ार पोस्ट है, इसके लिए आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। ग्रेजुएशन आपका किसी भी सब्जेक्ट में हो चलेगा, B A, B S C, B com, कोई भी सब्जेक्ट से, कोई भी स्ट्रीम से हो, बस आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम आपका एज जो है इक्कीस वर्ष आपका कंप्लीट जो है होना चाहिए। मैक्सिमम की बात करें तो चालीस वर्ष है। एस सी एस टी को जो है आयु सीमा में पाँच वर्ष का छूट मिलेगा और बी सी को जो है तीन वर्ष का छूट मिलता है। चयन प्रक्रिया की बात करें कि सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के निकलने वाला है, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, तो इसका सीधा प्रोसीजर है आपका सीधी भर्ती, बस आपको एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना, देन आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब मैं आगे आपको बताता हूँ syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में और कौन कौन सी बुक से आपको जो है पढ़ाई करना चाहिए जिससे आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो जाए। तो सबसे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ कि प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके पास एक अंक दिया जाएगा। तो इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी के बारे में, जनरल नॉलेज के बारे में। तो छत्तीसगढ़ के संपूर्ण नॉलेज के लिए आपको जो है हरिराम पटेल सर का कंपटीशन एकेडमी का आपको छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना है, जिससे आपके एग्जाम की प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहाँ से आप जो कर जहाँ जो है जाकर बुक जो है परचेज़ कर सकते हो और पढ़ाई कर सकते हैं। उसके बाद करंट अफेयर्स की बात करें तो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के लिए आपको विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है। इसके साथ ही आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है, तो दोनों से आपको तैयारी करना है, जिससे आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं हिंदी के लिए, तो हिंदी में आपका जो है जो है पूरा व्याकरण आएगा, जिसमें आपका स्वर, व्यंजन, वर्तनी, संज्ञा, समास, सर्वनाम पूरा दिया रहता है। संधि, संधि विच्छेद, संधि तीन प्रकार के होते हैं, वो सभी चीज़।
और हिंदी इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपका पूरा ग्रामर आएगा, जिसमें आपका noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag. तो हिंदी इंग्लिश सभी के एग्जाम के सभी आपके एग्जाम में जो है पूछे जाएंगे। और साथ ही मैथ्स के लिए आपको जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ अंक गणित लेना है और रीजनिंग के लिए आपको अरिहंत का मास्टर रीजनिंग। तो इस तरह से आपके एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट आप लोगों के लिए निकलने वाला है। तो जितना हो सके पढ़ाई बहुत अच्छे से कीजिए, जैसे आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो सके और आप जो है छत्तीसगढ़ और में जो है आपको वैकेंसीज में जो है जॉब मिल सके। तो इस मौके को जाने मत दीजिए, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जितना हो सके बेस्ट तरीके से कीजिए, क्योंकि ऐसा मौका जो है बार बार नहीं आने वाला। तो छत्तीसगढ़ सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट के संबंध में आप लोगों को यही सब जानकारी जो है अपडेट देना चाहता हूँ। तो जितना हो सके अभी से मेहनत जो है शुरू कर दीजिए, क्योंकि बाद में आपको उतना समय प्रिपरेशन के लिए नहीं मिलेगा। तो अभी से स्टार्टिंग से ही मेहनत कीजिए, जिससे आपके मेहनत का फल आपको जो है मिलेगा। तो यही सब syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न रहता है। तो तैयारी शुरू कर दीजिए। बात करें कि इसका आवेदन कब करना है और लास्ट डेट क्या है, तो इसके लिए आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इसके लिए जो है अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया कि आपको जो है किस डेट से आवेदन करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट जो है क्या है। तो इस संबंध में जो है धीरे धीरे जो है जानकारी मिलेगा और छोटे बड़े अपडेट जो भी निकल कर आता है तो आप सभी स्टूडेंट को बता दूंगा। तो आप लोगों के लिए तीन हज़ार vacancy जो है आने वाला है, ये cg में new upcoming vacancy है। तो जो भी छोटी बड़ी अपडेट निकल कर आएगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो I hope कि जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर मेरे द्वारा दी गई हुई सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए, प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और जो भी आप लोगों का डाउट्स है उन डाउट को जो है क्लियर कीजिए। तो कमेंट आप ज़रूर कीजिए। अगर चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप ही लोगों के लिए इतने मेहनत से मैं वीडियोस बनाता हूँ, लेकिन आप लोग जो है सपोर्ट नहीं दिखाते, अपना प्यार सपोर्ट नहीं दिखाते, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस करके रखें, ताकि जब भी मैं कोई भी अपडेट निकल कर आता है, कोई भी जानकारी, तो मैं वो जानकारी आप लोगों तो आप लोगों को शेयर कर सकूँ। तो प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.